Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी प्लेटलेट्स बढ़ाने की दवा के बारे में, कि जिसके अंदर क्या होता है कि आपके शरीर में प्लेटलेट्स की कमी होने के कारण शरीर में लाल धब्बे बनते हैं। कि यहाँ पे आप देखो डायग्राम के अंदर, तो इस तरह से आपके शरीर के ऊपर लाल धब्बे बनते हैं, नाक से खून आता है और कुछ दूसरे सिम्टम्स देखें तो आपको काफ़ी सिर दर्द फील होता है, तेज बुखार आता है, भूख की कमी हो जाती है शरीर के अंदर, बदन दर्द करता है, कुछ लोगों को डायरिया हो जाता है मतलब कि दस्त हो जाता है, उल्टी जैसा होता है, आपको थकावन महसूस करते हैं और आंखों में दर्द होता है। साथों साथ दूसरे कुछ सिम्टम्स देखें तो कुछ लोगों को घुटने का दर्द जैसा फील करते हैं, सुस्ती आपको रहती है शरीर के अंदर, नाक से खून आना और शरीर में से लाल धब्बे या फिर चकते बनते। तो उसके इलाज में कौन सी पांच सबसे अच्छी दवाइयाँ हैं तो उसकी स्टडी करते हैं आज के लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में कि जैसे आज हम यहाँ पे प्लेटलेट्स की कमी के बारे में सीखेंगे, उसके उपचार के बारे में सीखेंगे, उसके लिए पांच सबसे अच्छी दवाइयाँ सीखेंगे। ऐसे ही अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखे मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स एक्सेस करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो मेडिसिन कोर्स में आप सीखेंगे दवाइयों के बारे में, उनके use, dose, side effect, warning, contraindication एक साल तक, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें कि जिसका नाम है अलीसा रॉकिंग टेल्स। तो ये चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो लो PLATELET COUNT की जिसको हम Thrombocytopenia कहते हैं कि आपके शरीर के अंदर जो नॉर्मली 1,50,000 से लेकर 4,50,000 के बीच में प्लेटलेट्स होते हैं और उनकी कमी के कारण क्या होता है कि बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस आपके शरीर में होते हैं। Because प्लेटलेट्स एक ऐसे सेल है हमारे ब्लड के अंदर कि जो ब्लड के क्लोटिंग में हेल्प करते हैं, कि जिससे बहुत ज़्यादा समय तक ब्लीडिंग नहीं होती या फिर ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स भी प्रिवेंट करवाता है अगर आपके शरीर में प्रॉपर अमाउंट में प्लेटलेट्स है तो। पर क्या होता है कि यहाँ पे आप देखो कि ये नॉर्मल अमाउंट में प्लेटलेट्स आपके ब्लड सेल्स के अंदर देखने को मिल रहे हैं, जिसके जगह यहाँ पे आप देखो Thrombocytopenia के अंदर काफ़ी कम हो जाते हैं प्लेटलेट काउंट्स, कि कई बार कुछ लोगों के प्लेटलेट्स 10,000 हो जाते हैं, 15,000 हो जाते हैं, 20,000 हो जाते हैं, 50,000 के आसपास प्लेटलेट्स होते हैं, कि जो एटलीस्ट 1,50,000 से लेकर 4,50,000 के बीच में होने चाहिए। तो प्लेटलेट्स क्या करता है कि जब भी कोई इंजरी होती है तो और इंजरी के कारण हमारे ब्लड वेसल समझो कि टूट जाती है तो वहाँ पे प्लेटलेट्स जो है वो इकट्ठा हो जाती है, वहाँ पे प्लेटलेट प्लग बनाते हैं और जो ब्लड को रोकने का काम करते हैं कि जो ब्लीडिंग होती है तो इसीलिए देखो कि इसका सिम्टम एक ऐसा डेवलप होता है कि प्लेटलेट की कमी है तो इस तरह से प्लेटलेट प्लग तैयार नहीं होता और प्लेटलेट प्लग तैयार ना होने के कारण आपका जो ब्लड है वो स्टॉप नहीं होता, ब्लीडिंग कंटिन्यूसली चालू रहती है। तो ये एक बेनिफिट है कि अगर आपके शरीर में प्रॉपर प्लेटलेट्स है तो जब भी कोई इंजरी होती है, ब्लड वेसल्स ब्रेक होते हैं तो थोड़े समय के बाद ब्लीडिंग रुक जाती है। बट प्लेटलेट्स की कमी में आपकी ब्लीडिंग नहीं रुकेगी, लंबे समय तक ब्लड जो है वो फ्लो होता रहता है और इसके कारण खून की कमी भी हो जाती है आपके शरीर में। तो रीजंस देखें तो कौन से रीजंस में प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, तो जब आपको डेंगू फीवर होता है, डेंगू बुखार जो हम कहते हैं, उसमें भी प्लेटलेट्स कम हो सकते हैं। और aplastic anaemia, vitamin B twelve की कमी, फॉलेट की कमी है, आयरन की कमी है, कोई वायरल इन्फेक्शन है, H I V, chicken pox, फिर बहुत ज़्यादा आप शराब का सेवन करते हैं, सिरोसिस का प्रॉब्लम है, ल्यूकोमिया, मायलोडिस्प्लासिया की कंडीशन, कीमोथेरेपी या फिर कोई रेडिएशन या फिर टॉक्सिक केमिकल्स के कांटेक्ट में आने से भी आपके प्लेटलेट्स कम होते हैं। तो सिम्टम्स मैंने ऑलरेडी आपको अभी समझाए कि सिर दर्द होना, तेज बुखार, भूख की कमी, आंखों में दर्द, घुटने में दर्द, नाक से खून बहना और शरीर में ऐसे लाल चकते या फिर धब्बे हो जाते हैं। तो डायग्नोसिस के लिए सिंपली ब्लड टेस्ट किया जाता है, मेडिकल हिस्ट्री चेक की जाती है और पेशेंट की बीमारी की कंडीशन भी चेक करी जाती है। लाइक किसी को कीमोथेरेपी दे रहे हैं तो उस वक्त वो जो दवाइयाँ होती हैं उनके साइड इफेक्ट्स के कारण प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं। एज वेल एज ऐसे दूसरी बीमारी जैसे कि डेंगू है तो उसमें भी प्लेटलेट्स कम होते हैं। तो ऐसे डिसीज कंडीशन से भी आप पता लगा सकते हैं। और सबसे बेस्ट है कि ब्लड टेस्ट किया जाए और ब्लड टेस्ट से प्रॉपर एग्जैक्ट अमाउंट पता चलती है कि कितने प्लेटलेट्स आपके शरीर में है। तो पांच बेस्ट मेडिकेशंस के हम ऑप्शन देखें तो पहला है होम रेमेडीज़ के अंदर कि आप घरगुती उपाय भी एक मेडिसिन का काम करता है इसके अंदर। दूसरा ब्लड या फिर प्लेटलेट ट्रांसफ्यूज़न भी यहाँ पे एक मेडिकेटेड ऑप्शन बनता है आपके लिए। मेडिसिन्स जो कुछ स्पेशल है लो प्लेटलेट्स के लिए, हर्बल्स मेडिकेशन और पांचवा होम्योपैथी। तो पांच ऐसे बेस्ट तरीके के जिससे प्लेटलेट्स बढ़ाए जा सकते हैं। तो खाने में हम देखें तो होम रेमेडीज़ में चुकंदर जो है, बीट रूट जिसको हम कहते हैं, पपीते का पत्ता या फिर जिसको पपाया लीफ हम कहते हैं, आंवला है, कीवी है, कैरेट मतलब कि गाजर है, कोकोनट वाटर नारियल पानी ले सकते हैं, या फिर गॉट मिल्क मतलब कि बकरी का दूध भी समझो कि आपके आसपास अवेलेबल है तो आप बकरी का दूध भी ले सकते हैं जिससे आपके प्लेटलेट्स बढ़ने में मदद होगी। फिर ब्लड ट्रांसफ्यूज़न मतलब कि डायरेक्टली जो प्लेटलेट्स है वो पेशेंट को चढ़ाया जाता है, कि जैसे आप देखते हो कि नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन जैसे चढ़ाया जाता है, और रिंगर लैक्टन का सॉल्यूशन है, डी फाइव डब्ल्यू मतलब कि जो ग्लूकोज की बॉटल चढ़ाई जाती है, इसी तरह से डायरेक्टली ये खून जो है वो पेशेंट को चढ़ाया जाता है कि जिससे उसके प्लेटलेट्स जो है वो आप इंक्रीज़ करवा सकें। तो क्या किया जाता है कि जो कुछ डोनर्स होते हैं, डोनर्स जो होते हैं उनमें से प्लेटलेट्स जो है वो केयरफुली जो है वो निकाले जाते हैं उनके ब्लड में से, और वो प्लेटलेट्स डायरेक्टली पेशेंट को जो है वो चढ़ाए जाते हैं कि जिससे उसके शरीर के अंदर प्लेटलेट्स काउंट जो है वो बढ़ाए सके, बढ़ा जा सके। फिर जो मेडिकेशन है, जिसमें आप देखो कि Doptelet करके मेडिकेशन आती है, रोमिप्लोस्टिन का इंजेक्शन है, Corticosteroid, फिर avatrombopag करके जो मेडिकेशन आती है, एंड इम्यूनोग्लोबुलिन्स के जो कुछ ऑप्शंस रहते हैं कि जो एंटीबॉडी प्रोटीन्स रहते हैं। तो Romiplostim का यहाँ पे आप पाउडर देख सकते हैं कि ये एक मेडिकेशन एक बेस्ट रहती है कि अगर कुछ दूसरी कुछ मेडिकेशन से प्लेटलेट्स नहीं बढ़े तो पेशेंट को ये सबक्यूटेनियसली इंजेक्शन के रूप में दिया जाता है, या फिर जो Doptelet का जो इंजेक्शन की हमने बात की, तो ये सब ऑप्शन रहते हैं मेडिकेटेड के अंदर। तो यहाँ पे आप देखो, फिर जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ में जो हम बात करते हैं तो एंटी डी जो इंजेक्शन आता है वो भी इंक्रीज़ करने में हेल्प करता है प्लेटलेट्स को। फिर avatrombopag करके जो मेडिकेशन है जिसका यहाँ पे हम एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं रेवोलेड करके, तो ये भी यूज़ की जाती है प्लेटलेट्स को बढ़ाने में। फिर Corticosteroids में हम देखें तो Dexamethasone है, फिर बीटामिथाजोन है। तो ये जो दो मेडिकेशन है कि चाहे आप betnesol यूज़ करो या फिर डेक्सोना, तो ये हेल्प करता है आपके प्लेटलेट्स को बढ़ाने में। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो हमारी सेकंड चैनल है जिसका नाम है अलिसा रॉकिंग टेल्स, उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो टॉपिक पे वापस आते हैं। जो चौथा ऑप्शन है बेस्ट, that is herbal, कि जिसके अंदर कैरीपिल की जो टैबलेट्स है कि जिसको हम कैरिका पपाया के जो लीफ एक्सट्रैक्ट्स जो कहते हैं, तो उसकी जो टैबलेट्स आती है वो पेशेंट्स डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं प्लेटलेट्स बढ़ाने के लिए। फिर हिमालय ड्रग कंपनी की हम बात करें तो जो Platenza के जो टैबलेट आते हैं उसके अंदर भी कंटेंट वही है, कैरिका पपाया का लीफ एक्सट्रैक्ट है। और तीसरा प्लेटिजन करके यहाँ पे एक सिरप फॉर्मुलेशन अवेलेबल होता है, यहाँ पे आप जो देख रहे हैं कि जिसका नाम है प्लेटिजन, तो वो भी पेशेंट ले सकते हैं कि जिससे अपने प्लेटलेट्स काउंट जो है वो बढ़ा सकें। फिर जो गिलोय घनवटी का एक ऑप्शन रहता है पतंजलि का, झंडू का भी गिलोय आता है और डाबर, तो ये अलग अलग pharmaceutical companies as well as जो हर्बल फार्मा कंपनीज है वो इस तरह से मेडिकेशन बनाते हैं हर्बल फॉर्मुलेशन, तो वो भी आप ले सकते हैं कि जो आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाने में मदद करता है, साथों साथ आपके प्लेटलेट्स काउंट भी इंक्रीज़ करने में काफ़ी मदद करता है।
पांचवा ऑप्शन है होम्योपैथी के ड्रॉप्स की। यहाँ पे आप देखो एसबीएल के जो वर्ल्ड क्लास होम्योपैथी जो हम कहते हैं कि जिससे कैरिका पपाया का जो मदर टिंचर रहता है वो आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर हेमामेलिस विर्जिनिका का भी फॉर्मुलेशन अवेलेबल है थर्टी सी एच करके, तो ये भी पेशेंट ले सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन बनता है क्रोटेलस हॉरिडस का, और वो भी थर्टी सी एच के तौर पे आता है। तो इनमें से कोई एक जो है वो पेशेंट ले सकते हैं। तो ये पांच अलग अलग ऑप्शन से प्लेटलेट जो है वो बढ़ाए जा सकते हैं। अगर उससे भी नहीं होता तो फिर प्लाज्मा एक्सचेंज का ऑप्शन रहता है कि आगे के जो पांच मेडिकेशन के ऑप्शन समझो कि आपने यूज़ कर ले फिर भी प्लेटलेट्स नहीं बढ़ रहे हैं, तो एक ऑप्शन रहता है प्लाज्मा एक्सचेंज का कि पेशेंट का जो है वो प्लाज्मा एक्सचेंज किया जाता है। और छठा ऑप्शन है या फिर आखिरी ऑप्शन हम कहें तो वो है कि सर्जरी करके आपका जो है वो स्प्लीन निकाला जाता है, कि बिकॉज कई बार रीज़न ये बनता है कि ओवर एक्टिव इम्यून सिस्टम के कारण, बहुत ज़्यादा इम्यून सेल्स के कारण भी समझो कि आपके ब्लड सेल जो है वो समझो कि डैमेज हो रहे हैं, तो उसके अंदर स्प्लीन को जो है वो रिमूव किया जाता है सर्जरी के कारण, कि जो आईटीपी की जो हम कंडीशन कहते हैं, तो और एक इम्यून सिस्टम रिलेटेड जो प्रॉब्लम होता है तो उसको ट्रीट करने में ये मेडिकेशन जो है वो हेल्प नहीं करती। तो आखिरी ऑप्शन पेशेंट्स के पास रहते हैं सर्जरी का, तो जिसको स्प्लीनेक्टॉमी भी कहा जाता है या फिर सर्जरी करके स्प्लीन को रिमूव करना। बिकॉज क्या होता है कि आपके ही शरीर के हेल्दी सेल आपके ही शरीर के प्लेटलेट्स को डैमेज करना शुरू कर देते हैं, उनको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि अगर आप मेडिकेशंस ले भी रहे हैं तो भी जितने नए प्लेटलेट्स बन रहे हैं वो तुरंत ये जो है वो इम्यून सेल्स डैमेज करते हैं, जिससे आपके प्लेटलेट्स बढ़ते ही नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में आखिरी ऑप्शन ये स्प्लीन को रिमूव करना रहता है सर्जरी करके। तो ऐसे ही डिटेल में सीखे मेडिसिन कोर्स में अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवा यूज़ होती है, उनके डोज, उनके side effect, warning, contraindication, affordable price में एक साल तक मेडिसिन कोर्स में। तो अभी हमें व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero पे मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करने के लिए। साथ ही हमारे सेकंड चैनल की जिसका नाम है अलिसा रॉकिंग टेल्स, उसको भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.